Hey guys welcome to Abhinia auto vlogs. आज हम रिव्यू कर रहे हैं all new generation Scorpio 2020 with B S six compliant engine जिसका एक अपडेट आना था इसके इंजन से रिलेटेड। सो इसका अपडेट आ चुका है और ये लॉन्च भी हो चुकी है। ओवरऑल ये आपको फोर वेरिएंट्स के अंदर मिलेगी, S five, S seven, S nine और एस इलेवन। अभी जो आप वेरिएंट देख रहे हैं ये एस इलेवन वेरिएंट है, जो कि टू व्हील ड्राइव में ही इस बार ऑफर होगा। रियर व्हील ड्राइव में फोर व्हील ड्राइव का ऑप्शन इस बार अवेलेबल नहीं मिलेगा। अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूं तो 16 लैक्स इसका एक्स शोरूम प्राइस रहने वाला है। वहीं ऑन रोड ये 19.85 लैक्स तक अवेलेबल हो जाएगी। इंजन इसके अंदर अब इंस्टॉल किया गया है 2.2 लीटर का M Hawk diesel engine four cylinder, जो प्रोड्यूस करता है 140 पी एस की पावर एंड 320 एन एम का टॉर्क। 2020 scorpio के अंदर आपको कोई भी कॉस्मेटिक चेंजेस देखने के लिए नहीं मिलेंगे, वही सेम लैडरॉन फ्रेम चेसिस के ऊपर इसको बनाया गया है। वहीं अगर मैं इसके फ्रंट लुक की बात करूं तो आपको सेम जो हेडलैम्प्स मिलते हैं वही स्मोकी लुक के अंदर आपको L E D D R L eyebrow के साथ आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं, जो कि वाइट लाइट प्रोड्यूस करते हैं। L E D D R Ls इसके अंदर आपको मिल जाती है और L E D projector headlamps मिल जाते हैं। वहीं आपको फ्रंट में जो ग्रिल है सेम ग्रिल यहाँ पर ऑफर हो रही है। और साइड लुक की अगर मैं बात करूँ तो वही सेम आपको व्हील साइज़ यहाँ पर ऑफर हो रहा है। Two thirty five slash sixty five R seventeen का आपको इसके अंदर व्हील साइज़ अवेलेबल हो जाता है। अलॉय व्हील्स इसके अंदर आपको प्लेस्ड ऑन मिलते हैं। और आप देख सकते हैं जो इसका बी पिलर सी पिलर है वो सेम आपको मैटन फिनिश में, ऊपर रूफ रेल्स मिलते हैं ब्लैक कलर में और इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और रिट्रैक्टेबल आपको इसके ओ आर वी एम्स मिलते हैं, जो कि बॉडी कलर्ड है विद टर्न इंडिकेटर्स यहाँ पर प्लेस ऑन आप देख सकते हैं। कुछ इस तरीके का आपको ओ आर वी एम यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। और डोर हैंडल्स जो हैं वो भी आपको बॉडी कलर यहाँ पर मिल जाते हैं। कोई भी चेंजेस आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे, सिर्फ जो इसके इंजन के अंदर चेंजेस किए गए हैं और एक दो इसके अंदर जो स्टैंडर्ड फीचर्स हैं उसको चेंजेस ज़रूर किए गए हैं। वहीं अगर मैं प्राइसिंग की बात करूँ तो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ इसका प्राइस अप हो गया है as compare to B S four और बी एस सिक्स स्टॉक। वहीं आप देख सकते हैं जो इसके फुट स्टेप है वो यहाँ पर ब्लैक एंड फिनिश में है। scorpio की ब्रांडिंग आपको यहाँ पर साइड में देखने के लिए अवेलेबल हो जाती है। वहीं बैक लुक आप देख रहे हैं, ऊपर आपको स्पॉइलर मिल जाता है, रियर वाइपर, डिफॉगर, वॉशर सब अवेलेबल है। नंबर प्लेट एप्लीक आपको यहाँ पर क्रोमिन फिनिश में मिलती है। डोर हैंडल आपको कलर्ड मिल जाता है। पीछे मिल जाते हैं इसके एलईडी टेल लाइट्स, जो कि स्टैंडर्ड फीचर आपको सभी वेरिएंट्स के अंदर सेम मिलने वाला है। महिंद्रा की बैजिंग पीछे मिलती है। रियर पार्किंग सेंसर्स जो हैं वो एड ऑन फीचर आपको मिल जाता है, जो कि स्टैंडर्ड है, सभी वेरिएंट्स के अंदर मिलेगा। scorpio S11 की ब्रांडिंग यहाँ पर मिलती है और माइक्रो हाइब्रिड की भी बैजिंग आपको यहाँ पर देखने के लिए अवेलेबल हो जाती है।
scorpio इस बार आपको फोर कलर ऑप्शंस में मिलेगी, pearl white, Napoli black, molten red और डी सैट सिल्वर। जो वाइट कलर अभी आप देख रहे हैं ये सिर्फ आपको एस नाइन और एस इलेवन में ही मिलेगा, बाकी और वेरिएंट्स के अंदर ये आपको कलर अवेलेबल नहीं मिलने वाला है। सो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखना। वहीं आप देख सकते हो जो इसका बैक लुक है वो सेम आपको देखने के लिए मिल रहा है जो कि आपने पहले देखा था। वहीं साइड लुक आप देख सकते हो, इस साइड से भी सेम आपको कोई भी चेंजेस देखने के लिए यहाँ नहीं मिल रहे हैं। बी और सी पिलर सेम आपको black and black matte and finish में यहाँ पर अवेलेबल हो जाता है। वहीं अगर मैं इसकी लेंथ की बात करूँ तो इसकी लेंथ है double four five six M M, width है eighteen twenty M M, height है nineteen ninety five M M और व्हील बेस है twenty six eighty M M. So overall इसकी जो हाइट विड्थ इन सब में कोई भी चेंजेस नहीं किए गए हैं। अब चलते हैं इसके अंदर और मैं आपको इसका इंटीरियर भी थोड़ा सा दिखा देता हूँ कि इसका इंटीरियर में क्या चेंजेस किए गए हैं। यहाँ पर आपको एस इलेवन में मिलती है हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट, जो कि मैनुअली एडजस्ट आप कर सकते हैं, जो कि आपको पहले भी फीचर मिलता था। और जो लेदर अपहोल्स्ट्री है उसको थोड़ा सा चेंजेस किए गए हैं। पहले से आपको प्रीमियम लेदर अपहोल्स्ट्री यहाँ पर अवेलेबल हो जाती है, जो कि आपको थोड़ा सा डुअल टोन आप कह सकते हो, थोड़ा सा यहाँ पर ब्लूइश आपको फेदर टच थोड़ा सा यहाँ पर मिल रहा है। और यहाँ पर आपको फ्रंट में मिलती है टू कैप्टन सीट्स, जिसके आप आर्मरेस्ट भी देख सकते हैं, इंडिविजुअल आर्मरेस्ट यहाँ पर अवेलेबल है। डुअल शेड्स में आपको यहाँ पर इसका इंटीरियर देखने के लिए मिल रहा है, जो कि बेज एंड ब्लैक कलर के अंदर है। डोर्स की क्वालिटी सेम पहले जैसी ही यहाँ पर रखी गई है। डोर हैंडल आपको जो इनर साइड है वो ब्लैक कलर के अंदर, ब्लैक मैट एंड फिनिश के अंदर अवेलेबल है। बॉटल होल्डर आपको यहाँ पर भी मिल जाता है, जिसके अंदर आप एक लीटर की बॉटल रख सकते हैं। पावर विंडो के स्विचेस यहाँ पर अवेलेबल है और एक फैब्रिक सॉर्ट ऑफ वर्क आपको यहाँ पर इसके डोर्स पर भी देखने के लिए अवेलेबल हो जाएगा। वहीं आप देख सकते हैं जो इसके कंट्रोल्स हैं ओ आर वी एम्स के, वो आपको यहाँ पर मिलते हैं, जिनको आप एडजस्ट कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और रिट्रैक्टेबल का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है। फ्यूल के लिए आपको बटन यहाँ पर मिलता है और रियर डिफॉगर का भी स्विच यहीं मिलता है। हाइट की लाइट एडजस्टमेंट का स्विच यहाँ पर मिलता है और एसी वेंट सेम आपको पहले जैसा ही सॉर्ट ऑफ डिज़ाइन देखने के लिए मिलेगा, उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं किया गया है। की की इल्यूमिनेटेड जो रिंग है वो भी आपको इस वेरिएंट के अंदर मिल जाएगी और कुछ आपको यहाँ पर एनालॉग में इसका क्लस्टर मीटर देखने के लिए मिलता है, जिसके अंदर आपको छोटी सी एम आई डी मिलती है और यहाँ पर आपको मिलता है ऑडियो कंट्रोल्स और कॉलिंग कंट्रोल्स भी आपको मिलते हैं। क्रूज़ कंट्रोल के बटन्स आपको इस साइड मिलते हैं और वॉइस रिकॉग्निशन का भी आपको बटन यहाँ पर मिल जाता है। लाइट्स के जो लीवर्स हैं वो आपको राइट हैंड साइड पर मिलते हैं।
और जो लेफ़्ट हैंड साइड में लीवर्स हैं वो आपको इसके वॉशर और रियर वॉशर वगैरह के लिए अवेलेबल हो जाते हैं। सो स्टेयरिंग व्हील कुछ इस तरीके का डुअल एयर बैग्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं, जो कि फ्रंट पैसेंजर्स के लिए ही आपको मिलते हैं। कुछ सिल्वर एसेंट्स का वर्क आपको इसके स्टेयरिंग व्हील पर भी देखने के लिए अवेलेबल मिल जाता है। और यहाँ पर आपको मिलते हैं एसी वेंट्स और इसके नीचे आपको मिलते हैं सेवन इंचेस की इंफोटेनमेंट डिस्प्ले जो सपोर्ट करती है एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो। इसी के अंदर आपको नेविगेशन का भी ऑप्शन अवेलेबल मिल जाता है। इसी के नीचे लोअर यूनिट के नीचे आपको ऑटोमेटिक एसी का भी ऑप्शन अवेलेबल मिल जाता है। कुछ इस तरीके के आपको रोटरी नॉब्स यहाँ पर मिलते हैं और यहाँ पर आपको मोड्स मिलते हैं जिनको आप चेंज करके अपने ईज़ के अकॉर्डिंग इसको यूज़ कर सकते हैं। वहीं इसके नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मिलता है ट्रैक्शन कंट्रोल के स्विचेस मिल जाते हैं और यहीं पर आपको बारह वोल्ट के एसेसरी सॉकेट मिलता है जो कि आपको एक फ्रंट में मिलता है और एक बैक साइड में भी मिलता है। सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का ही ऑप्शन इस बार अवेलेबल रहने वाला, ऑटोमेटिक का ऑप्शन इस बार डिसकंटिन्यूड कर दिया गया है। वहीं आप पर आपको मिलता है एक अपने स्मार्टफोन रखने के लिए स्पेस मिल जाता है, बॉटल होल्डर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं और पीछे एसी वेंट का भी ऑप्शन मिलता है। और ये कुछ आर्मरेस्ट है जो कि मैं आपको बता रहा था, इंडिविजुअल आपको मिलता है जो कि काफ़ी कंफर्टेबल आपको राइड ऑफर कर देता है। एडजस्टेबल आपको इसके हेडरेस्ट मिल जाते हैं जो कि आपको फ्रंट में मिल रहे हैं और बैक साइड में भी अवेलेबल हो जाते हैं। जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी इस बार रखी गई है। कुछ इस तरीके का लुक है बैक साइड में, मैं आपको दिखा देता हूँ। स्पेस आपको अच्छा ऑफर हो जाता है यहाँ पर। एक और एयरबैग आपको यहाँ पर मिलता है को ड्राइवर साइड, और scorpio की ब्रांडिंग आपको इस साइड लेफ्ट हैंड साइड पर देखने के लिए मिल जाती है। और जो इसका ग्लव बॉक्स है वो आपको ज़्यादा स्पेस आप नहीं कह सकते हो, काफ़ी कम स्पेस आपको यहाँ पर ऑफ़र किया जा रहा है। हालांकि जो न्यू जनरेशन scorpio है जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन में मिड में या फिर लेट में आ सकती है, उस पर ऑलरेडी काम चल रहा है। क्योंकि ये वाली जो scorpio है अगर मैं इसको कंपेयर करूँ एक्स यू वी से फाइव डबल ओ से, तो ये उसको बिल्कुल भी टक्कर नहीं देती है। सनग्लास होल्डर आपको यहाँ पर अवेलेबल मिल जाता है जिसमें आप सनग्लास रख सकते हैं अपना। और वैनिटी मिरर आपको ड्राइवर साइड पर अवेलेबल नहीं हो रहा है, ना ही आपको आपको लाइट ऑफर हो रही है। वैनिटी मिरर सिर्फ छोटा सा वैनिटी मिरर आपको इस साइड को ड्राइवर साइड पर ही ऑफर किया जा रहा है। वहीं जो लाइट्स है वो आपको सेम जो हेलोजन बल्ब वाली लाइट्स हैं वो आपको यहाँ पर ऑफ़र की जा रही हैं। इसके अंदर भी कोई भी चेंजेस नहीं किए गए हैं कि इसके अंदर एलईडी इंस्टॉल की गई है।
सो सेम वही सेम फीचर्स आपको यहाँ पर मिलते हैं। बैक साइड में कुछ आप देख सकते हैं, इस तरीके का आपको लुक मिलता है इसके बैक साइड में, जहाँ पर आपको जो स्पेस है वो सेम पहले जैसा ही ऑफर हो रहा है, उसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं किए गए हैं, क्योंकि लेंथ विड्थ हाइट सब कुछ इसकी ऑल दो सेम रखी गई है। वहीं आपको मैं रूफ भी दिखाता हूँ, पीछे एक और आपको लाइट मिल जाती है कैबिन के लिए। एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको यहाँ पर भी ऑफर हो रहे हैं और इसके पीछे भी आपको ऑफर हो जाते हैं, जो कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। बीच में आपको यहाँ पर आर्म रेस्ट मिल जाता है और दो लोग इजीली पीछे बैठ सकते हैं। यहीं पर आपको जो ग्रैब हैंडल है वो भी मिलता है, मोबाइल होल्डर आपको यहाँ पर मिलता है, बॉटल होल्डर यहाँ पर मिल जाता है, पावर विंडो के स्विचेस और फैब्रिक सॉर्ट ऑफ वर्क आपको इसके पीछे वाले डोर्स पर भी देखने के लिए मिल जाता है। सो यहाँ पर फुट स्टेप पर पैर रखकर आप इजीली अंदर बैठ सकते हैं। पीछे आपको एसी वेंट्स मिल रहे हैं और जो स्पेस है वो आप पर आपको अच्छा खासा अवेलेबल हो जाता है। सो स्पेस में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, ईजिली आप यहाँ पर बैठ सकते हैं और पीछे एसी वेंट्स मिल रहे हैं और यहाँ पर आप अपना मोबाइल ईजीली रख सकते हैं अपने ईज़ के अकॉर्डिंग। और पीछे आपको जो पॉकेट्स है वो आपको दोनों ही साइड ऑफर हो रही हैं सीट्स के पीछे, जिसके अंदर आप अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह इजीली रख सकते हैं। सो, अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका बैक साइड। सो अगर मैं इसके बूट स्पेस की बात करूँ तो ओवरऑल जो इसका बूट स्पेस है वो आपको मिलता है 460 लीटर्स का बूट स्पेस। अगर आप सीट्स को हटा देते हैं, इन सीट्स को फोल्ड कर देते हैं उसके बाद वहीं जो सीट्स आपको यहाँ पर ऑफर हो रही हैं ये जंप सीट्स हैं, जिनको आप इजीली फोल्ड भी कर सकते हैं अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग। वहीं इसके अंदर जो ऑप्शंस मिल जाएंगे वो आपको seven captain seat, side seven side facing और एट फ्रंट फेसिंग और नाइन साइड फेसिंग सीट्स के ऑप्शन आपको अलग अलग वेरिएंट्स के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे। सो गाइस ये था कुछ छोटा सा review about all new Scorpio 2020 with BS6 compliant engine. Video को लाइक करना, शेयर ज़रूर करना, कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Be safe, take care, bye bye.